श्री गनेशाय नमा, अत्श्री पद्म पुरानान तर्गत, माग मास माहात्मिय, माग मास पांचवा अध्याय, श्री दतात्रे जी कहते हैं कि हे राजन, एक प्राचीन वितांत सुनाता हूं। व्रिगु वंश में रिशिका नाम की एक विध्वा ब्राह्मनी थी जो जो बाल्यकाल में ही विध्वा हो गई थी वह रेवा नदी के किनारे विंद्य परवत के नीचे तपस्या करने लगी। वह जितेंडिय, सत्य वक्ता, सुशील, दानशीला तथा तप करके देह को सुख हो गई। माक स्नान के फल से वह दिव्य चार हजार वर्ष तक विष्णु लोक में वास करके सुंद और उपसुंद दैत्यों का नाश करने के लिए ब्रराद्वारा तिलोत्तमा नाम की अपसरा ब्रहालोक में उत्पन हुई। वह अत्यंत रूपवती, गान विद्या में अति प्रवीन और मुकर कुंडल से शोभायमान थी। उसका रूप योवन और सौंदर्य देखकर ब्रहा भी चकित हो गए। वह कुमारी तिलोत्तमा रेवा नदी के पवित्र जल में सनान करके वन में बैटी थी। तब सुंद और उपसुंद के सैनिकों ने चंद्रमा के स अमान प्रूप वती को देखकर अपने राजा सुंद और उपसुंद से उसके रूप की शोभा का वर्णन किया और कहने लगे कि कामदेव को लजजित करने वाली ऐसी परम सुंदरी स्त्री को हमने कभी नहीं देखी आप भी चल कर देखें। तब वे दोनों मदिरा के पात रख कर वहां पर आये जहां पर वह सुंदरी बैटी हुई थी और मदिरा के पाने से विभल होकर काम पीड़ा से पीडित हुए और दोनों ही आपस में उस त्री रत्म को प्राप्त करने के लिए विवाद ग्रस्थ हुए और पिर आपस में युद्ध करते हुए वही समाप रख को कहा कि है चंद्रवदनी मैंने तुमको सूर्य के रत पर स्थान दिया जब तक आकाश में सूर्य स्थित है नाना प्रकार के भोगों को भोगो।